नमस्ते दोस्तों, वीडियो शुरू कर रहा हूँ, दस सेकंड सुन लो। देखो थंबनेल पे क्लिक किया, ओवरऑल चैनल और मेरे बारे में जानते हो, कुछ जानकारी और ज्ञान के लिए आए हो, इतना जल्दी क्यों एग्जिट करना चाहते हो? जितने रिटेंशन ग्राफ्स हम देखते हैं, साठ परसेंट से ज़्यादा ऑडियंस पहले तीस सेकंड में चले जाती है। सुन तो लो वीडियो में क्या ज्ञान दे रहे हो उस बीमारी के बारे में। सो, आज का वीडियो भी एक बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक है और बहुत कॉमन टॉपिक है। कई बार जब छाती की सर्जरी होती है ट्यूमर निकालने के लिए या सी ए बी जी या वेरियस सर्जरीज, उसके बाद पेशेंट को LYMPHATIC LEAK शुरू हो जाता है, यानी कि सफ़ेद लिक्विड छाती में लीक होने लगता है, आ, फेफड़ों को दबाने लगता है। एक ट्यूब डाली जाती है जिसे बोलते हैं इंटरकॉस्टल ड्रेन, उससे बाहर दूधेरी पानी निकलता है जिसमें फ़ैट और प्रोटीन भरा होता है। तो ये जो है ये ऑपरेशन के दौरान लिम्फेटिक चैनल्स कट होने की वजह से लीक शुरू होता है। ये एक third type of blood vessels है। जब खून पैरों से खून लेके इंटेस्टाइन से, लिवर से, अलग अलग अंगों से हार्ट तक पहुंचता है तो वो हैवी सब्सटेंसेस जैसे फैट, प्रोटीन्स नहीं ले जा पाता है। उसको ले जाने का काम ये सफ़ेद चैनल्स का है जिन्हें बोलते हैं लिम्फेटिक्स। ऑपरेशन के दौरान क्योंकि ये डैमेज हो जाता है, ये लीक होता है और धीरे धीरे पेशेंट के बॉडी से फैट, प्रोटीन कम होने लगता है और एक महीने के अंदर ही छः से बारह किलो वज़न तक कम हो जाता है और पेशेंट कमज़ोर हो चलता है। सही समय पे ट्रीटमेंट ना हो तो पेशेंट की डेथ भी हो सकती है, तो ऑफकोर्स इसको ट्रीटमेंट की ज़रूरत है। कुछ चीज़ें ट्राई की जाती है बिना सर्जरी के, जैसे पेशेंट का फैट बंद कर देना ताकि ये फ्लो कम हो जाए और अपने आप हील हो जाए या लीक रुक जाए। कुछ ऑक्ट्रियोटाइड के इंजेक्शन्स दिए जाते हैं ये, आ, ये फ्लो को कम करने के लिए। पर अगर लीक बहुत ज़्यादा है तो ये चीज़ें नहीं काम करती बहुत केसेस में। तब एक आधुनिक टेक्निक रिवाइव हुई है जो कई साल पहले ट्राई की जाती थी पर अब दोबारा अच्छे से हो रही है। यूएस में डॉक्टर मैक्सिम एटकिन को इसका क्रेडिट जाता है, जहाँ पे हम एक छोटी सी सुई से या दो छोटी सी सुई से थाई में ये लिम्फ नोड स्टेशंस को एक्सेस करते हैं जहाँ से ये लिम्फ गुजरता है। उसमें हम एक डाई डालते हैं जो एक ऑयल होता है लेकिन वो एक्सरे में दिखता है। उसको ट्रेस करते हैं ऊपर जाते हुए और देखते हैं कहाँ पे लीक है। एक बार लीक दिख जाए तो उसको कई तरीके अप्रोच करने के, चाहे बाजू से, चाहे नेक से, चाहे पेट से, वो लीक को अप्रोच करके उसमें गोंद डालते हैं जिससे वो बंद हो जाता है। सत्तर परसेंट केसेस में तो ये जो डाई जा रहा है ये गाढ़ा ऑयल है, इसी से बंद हो जाता है। तीस परसेंट केसेस में वो गोंद से बंद हो जाता है और पेशेंट का फैट और प्रोटीन लॉस बंद हो जाता है, ट्यूब निकल जाती है, पेशेंट अपनी नेचुरल लाइफ में दोबारा जा सकता है, वेट गेन कर सकता है। सो, ये टेक्निक को बोला जाता है INTRANODAL LYMPHANGIOGRAPHY, यानी कि लिम्फ नोड्स, ये जो लिम्फ के स्टेशंस है इसमें सुई डाल के एक डाई इंजेक्ट करना। जैसे ब्लड के लिए एंजियोग्राफी होता है खून की नसों के लिए, वैसे लिम्फेटिक वेसल्स के लिए लिम्फ एंजियोग्राफी होता है। और अगर इसके बाद हमने जो चैनल है उसे बंद कर दिया बोन से, तो उसे कहा जाता है THORACIC DUCT EMBOLISATION. एम्बोलाइजेशन माने किसी नस को बंद करना, और THORACIC DUCT lymphatic की मेन डक्ट है जो छाती में है, जो लीक कर रही है, उसे अगर हम कॉइल्स और गोंद से बंद कर दे तो THORACIC DUCT EMBOLISATION. सो अगर आप किसी को जानते हो सर्जरी के बाद सफ़ेद पानी निकल रहा है, ट्यूब निकल नहीं पा रही है, डेली पाँच सौ एम एल या उससे ज़्यादा निकल रहा है, खाना बंद कर दिया, फैट डाइट फ्री कर दी पूरी तरह, सिर्फ खिचड़ी या ब्लैंड खाना खिला रहे हैं, ऑक्ट्रियोटाइड इंजेक्शन्स ले रहे हैं, पर एक हफ्ता हो गया कमी नहीं हो रहा, तो एक Interventional Radiologist से मिलिए या अपने चेस्ट फिजिशियन, चेस्ट सर्जन से रिक्वेस्ट करें कि वो एक Interventional Radiologist को रेफरेंस दे और उनके द्वारा INTRANODAL LYMPHANGIOGRAPHY, S O S THORACIC DUCT EMBOLISATION कराए। I am sure आप में से 95% पेशेंट्स का ये disease पूरी तरह ठीक हो जाएगा। शुरुआत मैंने एक कंप्लेंट से की थी, जाते समय भी एक कंप्लेंट करूँगा। आप में से अगर 100 लोग वीडियोस देखते हैं तो 5% भी सब्सक्राइब नहीं करते। अगर आपको वीडियो में कंटेंट पसंद आ रहा है, आपको लग रहा है हाँ इसमें ज्ञान है, तो सब्सक्राइब करो ताकि उसी टॉपिक पे जब हम और वीडियोस बनाएं वो आपकी हेल्प करें। हमारे कुछ वीडियोस जैसे वेरिकोसील, वेरिकोज वेन्स 8 लाख व्यूज़ क्रॉस हो चुके हैं, लेकिन सब्सक्राइबर्स आज भी 30,000 नहीं है। ये मैं ऑफकोर्स जुलाई 23 की बात कर रहा हूँ, बट I am sure ये वीडियो सुन के हम लोग तुरंत 1 लाख टच कर देंगे।
मस्त जोक मारा रे, या हंस रे हलकट हंस।
सुरक्षित रहिए, सशक्त रहिए।